समर, सबसे पहले आपके पास आते हुए वोटिंग परसेंटेज क्या कह रहा है, क्या आ, कम संख्या में लोग निकल रहे हैं और क्या अनुमान लगाएँ क्या बढ़ेगी ये संख्या, आप चूँकि अंत की ओर आगे बढ़ रहे हैं?
राजीव देखिए, गर्मी का असर तो पूरे यूपी में है। 43 परसेंटेज अभी तक का आंकड़ा आया है, यानी कि तीन बजे तक का। अगर आप जिलों की बात करें, सबसे अधिक 50 प्रतिशत अंबेडकर नगर में वोटिंग हुई है, तो वहीं 47 परसेंट आप अगर बात करेंगे तो 45 परसेंट आजमगढ़ और सुल्तानपुर ने भी अच्छी वोटिंग करी है, बस्ती ने 47 परसेंट वोटिंग करी है। लेकिन अगर आप अभी का सिनेरियो देखें, यहाँ इस वक्त मैं मौजूद हूँ, आपको तस्वीरें दिखाऊं पोलिंग स्टेशन से, तो कुछ ही लोग हैं जो आपको यहाँ पर नजर आएंगे। हालांकि यहीं पर मैं सुबह जब मौजूद था तो लंबी कतार लगी हुई थी, लेकिन अब क्योंकि दोपहर के बाद अब शाम ढल रही तो आपको फिर कुछ लोग आते जरूर दिखाई पड़ेंगे। लेकिन दोपहर का एक समय ऐसा था जिस वक्त यहाँ पर बिल्कुल सन्नाटा था। अगर आप यहाँ के चुनाव की बात करें, बेहद दिलचस्प चुनाव है। मेनका गांधी ने ये चुनाव यहाँ से पिछली दफा मात्र चौदह हजार वोटों से जीता था, तो इस बार उनकी राह आसान इसलिए नहीं है क्योंकि बहुजन समाज पार्टी ने कुर्मी चेहरा खड़ा किया है, तो वहीं समाजवादी पार्टी ने निषाद कैंडिडेट रामबोल यादव, रामबोल निषाद को यहाँ से उतारा है। तो कहीं ना कहीं जो वोटर्स की अगर आप जाति समीकरण की बात करें, तो निषाद भी यहाँ पर एक डेढ़ लाख के ऊपर है, तो उसके मुकाबले जो कुर्मी वोटर है, दलित वोटर है, वो लगभग तीन साढ़े तीन लाख आता है। मेनका गांधी का जरूर यहाँ पर वर्चस्व रहा है, लोग उनको पहचानते हैं, जानते हैं, और वो खुद भी लोकल मुद्दों की बात कर रही हैं। अगर कैंपेनिंग की बात करें तो वरुण गांधी, उनके बेटे, हाल ही में कैंपेनिंग करने आए हैं और वो भी कहीं ना कहीं इमोशनल कनेक्ट कर रहे हैं। वो यहाँ आकर ये कहते हैं कि मैं जब सुल्तानपुर आता हूँ तो मुझे अपने पिताजी की खुशबू आती है।
जी, हम समर्थ, आप अभी वरुण गांधी की बात कर रहे थे, अभी हम उनकी ताजा तस्वीरें भी दिखा रहे हैं।
तो कहीं ना कहीं वो सारी
वरुण गांधी अभी तस्वीरों में दिखाई दिए, उनकी जो माता है वो चुनावी मैदान में, हालांकि वरुण गांधी को इस बार टिकट नहीं मिला। समर्थ, आपके पास लौटते हैं, जौनपुर चलते हैं कुमार अभिषेक के पास। क्या कुमार अभिषेक, गर्मी बहुत ज्यादा है कि लोग थोड़ा सा कम निकल रहे हैं, वहां पर क्या तस्वीरें कह रही हैं, क्या शाम को थोड़ा सा बढ़ रही है, लोग आ रहे हैं?
बिल्कुल, देखिए इस वक्त अब शाम का वक्त होने जा रहा है तो धीरे धीरे लोग बढ़ रहे हैं, लेकिन गर्मी बहुत ज्यादा थी, इस वजह से अगर आप देखें तो अभी भी बूथ आपको खाली दिखाई देंगे। इक्के दुक्के लोग, महिलाओं को आप इस तरीके से आते हुए शाम के वक्त में देखेंगे तो हम आपको दिखा सकते हैं इस वक्त बूथ का हाल कि किस तरीके का बूथ है। बड़ा सा इंटर कॉलेज है, लेकिन आपको वोटर के नाम पर बस इक्के दुक्के लोग यहाँ पर दिखाई देंगे, कतारें नहीं हैं। और गर्मी सबसे बड़ी वजह है कि या तो लोगों ने सुबह मतदान कर लिया या फिर लोग शाम तक का मतदान करने की कोशिश करेंगे। लेकिन वोट परसेंट बहुत ज्यादा कम यहां भी नहीं है। इस गर्मी के लिहाज से अगर देखा जाए तो एक मॉडरेट मॉडरेट वोट परसेंट होगा और 55 से 60 फीसदी के बीच का ये वोट परसेंट बताया जा रहा है। लेकिन जौनपुर सबसे अहम है और जौनपुर इसलिए क्योंकि जौनपुर में बीजेपी स्ट्रगल कर रही थी जब वहां से धनंजय सिंह की पत्नी ने अपना पर्चा भर दिया था, लेकिन बसपा से वो वापस बीजेपी की तरफ आए और अब ये लड़ाई बिल्कुल आमने सामने की हो गई है। बाबू सिंह कुशवाहा हैं जौनपुर में और कृपा शंकर सिंह बीजेपी से हैं, इसके अलावा श्याम सिंह यादव बीएसपी से हैं और बाबू सिंह कुशवाहा समाजवादी पार्टी से हैं। तो कुल मिलाकर के लड़ाई बड़ी कड़ी है, लेकिन इस वक्त हम जहां मौजूद हैं बिल्कुल जौनपुर से सटा हुआ मछली शहर है, यहाँ का ये पोलिंग बूथ है।
जी।
और अगर देखा जाए तो पूर्वांचल में बीजेपी को इस बार फिर एक बार कड़ी चुनौती मिलती हुई दिखाई दे रही है। वोटिंग परसेंट ये तय करेगा कि आखिर किस तरीके से किस तरीके का रिजल्ट होगा।
जी।
लेकिन एक बात जो साफ दिखाई दी कि यूथ अनरेस्ट दिखाई भी दे रहा है, लेकिन लोग अपने अपने खेमे में वोट करते हुए दिखाई दे रहे हैं।
ठीक है, कुमार अभिषेक, समर्थ, आप हमारे साथ बने रहे, आपके पास हम लौटते हैं। बात अब बिहार की भी कर लेते हैं। बिहार में आज आठ लोकसभा सीटों पर मतदान हो रहा है और बिहार की उन आठ सीटों पर दोपहर एक बजे तक का जो डेटा है वो उनतालीस प्रतिशत का है, यानी कि मतदान उनतालीस प्रतिशत हुआ। हम तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं अलग अलग जगहों की। वैशाली की तस्वीरें देखिए, छपरा में, सीवान की तस्वीरें, इसके साथ साथ आप रांची, जमशेदपुर, ईस्ट चंपारण की भी तस्वीरें देख रहे हैं, जहां पर बड़ी संख्या में लोग भी पहुंचे हैं और बड़े बड़े दिग्गज भी वोट डालने के लिए पहुंचे हैं। और वैशाली से इस वक्त हमारे संवाददाता कुमार कुणाल हमारे साथ जुड़ गए हैं। कुमार कुणाल, वहां का डेटा इस समय का तीन बजे तक का क्या कह रहा है, वहां पर क्या लोग उत्साहित दिख रहे हैं मतदान के लिए?
राजीव, अभी थोड़ी देर पहले ही हम पोलिंग बूथ से आ रहे थे और उसमें जो हमें पूरा दिखा कि गर्मी तो बहुत ज़बरदस्त है, उमस भी है और धूप भी बहुत तेज थी। हालांकि तो महिलाओं की भागीदारी यहाँ पर वैशाली में काफ़ी अच्छी देखी गई और महिलाएं खास तौर पर दोपहर के बाद बड़ी अच्छी तादाद में निकल के आई हैं। पैंतालीस फीसदी के आसपास वोटिंग रहा है तीन बजे तक। लेकिन ये एक बड़ी बात है कि जिस समय इतनी ज़्यादा गर्मी है उस समय किस तरीके से महिलाओं और यूथ, ये दो जो बड़े फैक्टर हैं जो इस चुनाव को निर्णायक में निर्णायक भी माने जा रहे हैं, वो दोनों निकल करके खूब अच्छी तरीके से वोट कर रहे हैं। महिलाओं में जब हमने बात की तो उन्होंने ये भी कहा कि गर्मी तो है लेकिन बहुत सारी ऐसी दिक्कतें हैं जो महिलाएं हर रोज दो चार होती हैं, उनके लिए उन्हें वोट करने भी आना पड़ा। आ, बहुत बुनियादी चीज़ें जैसे कि घर में पानी नहीं है या फिर नल नहीं पहुंचा या यहाँ तक कि महंगाई की बात, उसी तरीके से युवा भी हमें दिखाई पड़े। तो ये एक अच्छा पॉजिटिव एक इंडिकेशन है कि किस तरीके से महिलाएं और युवा खास तौर पर काफ़ी गर्मी में भी दोपहर के वक्त भी निकल करके सामने आए हैं। और उम्मीद यही की जाएगी कि क्योंकि यहाँ पर मुकाबला भी काफ़ी रोचक है, यहाँ पर जो मुन्ना शुक्ला को आरजेडी ने उम्मीदवार बनाया है। मुन्ना शुक्ला पिछली बार तो नहीं लड़े थे लेकिन 2009 में लड़े थे तो चुनाव हार गए थे, लेकिन तब रघुवंश प्रसाद सिंह की ये सीट मानी जाती थी वैशाली, जो कि लालू प्रसाद यादव के दाहिने हाथ माने जाते हैं। लेकिन वहां से अब सफर तय किया है, इस बार मुन्ना शुक्ला को उतारा है और इसीलिए भूमिहार बनाम राजपूत का यहाँ पर एक तरीके से वीणा देवी जो कि एलजेपी के उम्मीदवार हैं वो राजपूत बिरादरी से आती हैं, तो बहुत रोचक मुकाबला वैशाली सीट।
जी, मुकाबला बता रहे कि रोचक है, लेकिन साथ साथ में आपने बताया कि बड़ी अच्छी बात है कि महिलाएं जागरूक है, इस बार का यूथ बड़ा जागरूक है। रोहित सिंह के पास चलते हैं, शिवहर से हमारे साथ जुड़े हैं, बड़ी हॉट सीट इस बार ये भी बने हुए हैं। रोहित, शिवहर की क्या तस्वीर रही है सुबह से लेकर अभी तक? आपके पीछे कुछ भीड़ तो नजर आ रही है?
जी बिल्कुल, आपने ठीक कहा, हॉट सीट है आठवें। अगर हम छठे चरण की बात करें, और हॉट इसीलिए है क्योंकि यहाँ से जेडीयू के जो टिकट पे लवली आनंद चुनाव लड़ रही हैं, जो कि बाहुबली आनंद मोहन की पत्नी है, और उनको टक्कर दे रही हैं आरजेडी से रितु जायसवाल, जो कि वैश्य समाज से आती हैं। और शिवहर में जो वोट अगर देखें तो वैश्य बहुल ये इलाका भी है, इसीलिए आरजेडी ने यहाँ से रितु जायसवाल को मैदान में उतारा है। और दो महिलाओं के बीच कहे तो सीधा मुकाबला है। जहां तक आप वोटिंग परसेंटेज की बात करें थे राजीव, 45 फीसदी वोटिंग अभी तक हो चुकी है, तीन बजे तक के आंकड़े आ चुके हैं और माना जा रहा है कि जब तक शाम छह बजे तक वोटिंग होगी ये आंकड़ा वही 55 से 60 फीसदी के बीच में जो है वो जाकर ठहर सकता है। थोड़ी सी तस्वीरें दिखा देते हैं क्योंकि पारा तो कहिए तो 40 डिग्री के पार है, लेकिन एक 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 ऐप भी आता है ना, इसमें लगता है फील्स लाइक आता है, फील्स लाइक कितना है, तो फील्स लाइक इस वक्त जो है 48 डिग्री है, यानी आप 48 डिग्री जैसी तपिश जो है आप महसूस कर सकते हैं शिवहर में या आसपास के इलाकों में। तो आप समझिए कितनी ज़्यादा गर्मी है और उसके बावजूद लोग अब थोड़ा सा शाम के वक्त जो है वो निकलना शुरू हुए हैं, महिलाएं भी कुछ आई हैं, वोट किया है। लेकिन देखिए ये जो सीट की हम बात कर रहे हैं शिवहर की, ये बीजेपी का बेस्टियन रहा है, यानी कि पिछले 2009, 14, 19 लगातार यहाँ से बीजेपी की रमा देवी चुनाव जीतते आई, लेकिन इस बार जो सीट शेयरिंग एग्रीमेंट हुआ जेडीयू के साथ, तो ये सीट चली गई है जेडीयू को, और जेडीयू।
ठीक है रोहित, हम आपके पास लौटते हैं। तो फील्स लाइक टेम्परेचर जबकि सामान्य टेम्परेचर से ज्यादा हो जाता है, ह्यूमिडिटी जब इसमें आ जाती है तो वो जो 48 के बराबर लोगों को महसूस हो रही है।